स्वागत है आपका Jyotish Vastu Aur Upaya के चैनल पे। बात करेंगे आज के राशिफल की। आज 30 अगस्त 2023 है और दिन है बुधवार का। तो सिंह राशि वालों के लिए आज का दिन कैसा व्यतीत होएगा, कैसा चलेगा, नौकरी, व्यापार, काम धंधे, धन की स्थिति कैसी रहेगी और रिश्ते कैसे चलेंगे, सभी विषयों की चर्चा करेंगे। चैनल पे अगर आप पहली बार आए तो कमेंट में जय श्री राम, जय हनुमान अवश्य ही लिखिए। शुरू करते हैं singh rashifal. singh lagn के आधार पर भी आप इसको देख सकते हैं। सावन मास की चतुर्दशी तिथि रहेगी 11 बजे तक सुबह, उसके बाद पूर्णिमा तिथि आगमन हो जाएगा। पूर्णिमा तिथि के आगमन के बाद कई लोग आज राखी का त्यौहार भी मनाएंगे। आज भद्रा है, परंतु वो भद्रा पाताल की है, इसलिए उस भद्रा से कोई नुकसान नहीं होगा। सिंह राशि की बात करें तो सिंह राशि वालों के चंद्रमा चल रहे हैं सातवें घर में और वो भी चल रहे हैं चंद्रमा शनि के साथ। ये सातवें घर में आएंगे करीब करीब आपके दस बज के उन्नीस मिनट के बाद। तो दस बज के उन्नीस मिनट तक आपको थोड़े से रोग, शत्रु और ऋण से संबंधित परेशानी रह सकती है। तो बिल्कुल भी आप इस समय अपने शत्रुओं से पंगा न लें। सुबह सुबह आस पड़ोस वालों से भी आप लड़ाई झगड़े न करें, क्योंकि ऐसी व्यवस्था हो जाएगी कि ग्रह नक्षत्रों के हिसाब से कि मनमुटाव या कोई तनाव विवाद हो जाए। तो इन सब चीज़ों से आज बच के रहें। सिंह राशि वालों के ये जो चंद्रमा चल रहे हैं ये मंगल के नक्षत्र में चल रहे हैं और शनि के साथ बैठे हुए हैं। इस कारण से दिन बहुत ही सावधानी के साथ व्यतीत करने का है। ऊर्जा से ओतप्रोत ये सिंह राशि होती है और मान सम्मान इन्हें बेहद प्रिय होता है। खाने को मत दो, ऑक्सीजन मत दो, परंतु सम्मान पूरा चाहिए और इसी के कारण आज परेशानी होने वाली है। आज आत्म स्वाभिमान बहुत ज़्यादा रहेगा, आत्मसम्मान भी बहुत ज़्यादा रहेगा, परंतु वो स्वाभिमान गर्व में कब तब्दील हो जाएगा आपको स्वयं को पता नहीं चलेगा और उसी के कारण आपकी वाणी में कटुता आ सकती है और ये वाणी की कटुता आपके रिश्तों को भी खराब करेगा। विशेष करके अपने जीवन साथी से आप बात कर रहे हैं तो वाणी में बहुत ही मधुरता, सौम्यता लाएंगे, तब जाके आप इस त्यौहार को सेलिब्रेट कर पाएंगे। बिल्कुल भी आप जिद न करें। आपके लिए आज का दिन इसी प्रकार का है, क्योंकि मंगल के नक्षत्र में चंद्रमा चल रहे हैं, इसलिए आपको क्रोध की अधिकता रह सकती है, तो आप इन चीज़ों से बचें। अगर आप धर्म से जुड़े हुए हैं, पूजा पाठ से जुड़े हुए हैं, पार्टनरशिप में आपका व्यापार है, तो आपके लिए फ़ायदे का दिन है। कुल मिला के देखें तो व्यापारियों के लिए आज का दिन अच्छा है। ट्रांसपोर्टेशन से संबंधित कार्य है, कार्य है तो बहुत ही अच्छा चलेगा। इंजीनियर से रिलेटेड कार्य है, इंजीनियर है, तकनीकी क्षेत्र में कार्य करते हैं, कंप्यूटर के तकनीकी कार्य हैं आपके, ज़मीन जायदाद से संबंधित कार्य है, पुलिस में है, सेना में, दिन आपके लिए सर्वश्रेष्ठ साबित होएगा।
प्रॉपर्टी वालों के लिए अच्छा दिन है, परंतु अगर आपका पैतृक संपत्ति से संबंधित कोई विवाद चल रहा है तो वो विवाद बढ़ सकता है, भाइयों से मनमुटाव हो सकता है, वहाँ थोड़ी सी सावधानी बरतनी है। किसी भी प्रकार की जिद न करें, आवेश में न आए। दिन को निकल जाने दे शांति से। पंचक भी चल रहे हैं, पंचक में जो भी काम होता है वो पाँच पाँच बार होता है, तो किसी भी प्रकार से आज विवाद को आप जन्म न दें। साथ ही साथ अभी ये जो चल रहे हैं दस बज के पैंतालीस मिनट करीब करीब ग्यारह बजे के बाद पंचक भी आरंभ हो रखे हैं, तो पंचक में लकड़ी का कार्य हमको नहीं करवाना चाहिए। किसी भी तरह से लकड़ी का कार्य से हमको अपने घर में लकड़ी भी नहीं लानी चाहिए, न लकड़ी का कार्य करवा करवाना चाहिए। तो ध्यान रखें, पंचक के अंदर वुड वर्क अवॉइड करें। विदेशों से आपको लाभ प्राप्त हो रहा है। विदेशों में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो बहुत ही सावधानी के साथ इन्वेस्टमेंट करें। यात्रा आप कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर देखें तो यात्रा में आपका खर्चा भी बहुत होएगा। यात्रा अच्छी रहेगी, कर लीजिएगा यात्रा, परंतु राहु काल का ध्यान रखिए। आज का राहु काल करीब स्टार्ट होएगा दस पचास से स्टार्ट होएगा और एक बज के पच्चीस मिनट तक चलेगा। नॉर्थ की दिशा में दिशाशूल लगा हुआ है, इसलिए यात्रा करते समय ईस्ट में या साउथ में जाएं, आपके लिए बेहतर होगा। दिन आपके लिए खास इस तरह से हो सकता है कि आज आप ऋण लेना चाहें तो ऋण आपको आराम से मिल जाएगा, परंतु किसी भी प्रकार से ऋण के मकड़ जाल में आप बिल्कुल न फंसें। अपने मान सम्मान को बनाए रखें। आज आपका मान सम्मान सोसाइटी में, वर्क प्लेस पे काफ़ी बड़ा चढ़ा रहेगा। स्त्रियों में आप फेमस रहेंगे। स्त्रियों से आपको लाभ, स्त्रियों से विवाद न करें। स्त्रियों के ऊपर खर्चा भी हो रहा है, भाई से भी विवाद बिल्कुल न करें। जल्दबाजी और उतावलेपन से आपको हानि हो सकती है। व्यापार में अगर आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो बिल्कुल भी जल्दबाजी न करें, पूरी तरह से प्लानिंग बना के ही इन्वेस्टमेंट करें। आस पड़ोस वालों से दूरी बना के चलें, वहाँ विवाद होने की संभावना है। खर्च की अधिकता आज सिंह राशि वालों के लिए रह सकती है। घर की साजो सज्जा के ऊपर खर्च कर सकते हैं या कोई स्त्रियों के ऊपर आपका खर्चा हो सकता है। हालांकि घूमने फिरने का मौका मिलेगा, जीवन साथी के साथ आप घूमने बाहर जा सकते हैं, तो वहाँ पे अपने रिश्तों को आप संभाल के चलें। बहुत ही मेहनत करेंगे आज सिंह राशि वाले, पराक्रम काफ़ी बढ़ा हुआ रहेगा। दिनचर्या अपनी ठीक रखें। जो भी आपको व्यापार में, व्यवसाय में जो भी आपको अवसर प्राप्त हो रहे हैं, उन अवसरों का लाभ उठाएं, आपके जीवन में उन्नति होगी। किसी से मिलना हो, मीटिंग करना हो, किसी प्रशासनिक अधिकारी ऑफिसर से मिलना हो तो अवश्य मिलिए, दिन ठीक है। इस दृष्टि से राहु काल का ध्यान रखिए, राहु काल में आप मीटिंग न करिए। आज का राहु काल दस पचास से स्टार्ट होकर एक पंद्रह तक है। योजना बना के अगर आप आगे बढ़ेंगे व्यापार व्यवसाय में तो लाभ भी आप कमा सकते हैं। कोई बड़ा आप बदलाव करना चाह रहे हैं व्यापार व्यवसाय में तो आप कर सकते हैं। महत्वपूर्ण फैसले लेते समय किसी की सलाह अवश्य लें और अगर आप अपने स्वयं से ले रहे हैं तो सोच समझ के बिना जल्दबाजी किए आप ले सकते हैं।
आज पूरे दिन आपको सही रहेगा। जीवन साथी आपके लिए काफ़ी मददगार रहेगा। दाम्पत्य जीवन आपका सही चलेगा। जीवन साथी से सहयोग भी प्राप्त होएगा। बस आप आगे होके विवाद न करें। किसी भी प्रकार से जिद करना, किसी से उलझना आपको बहुत ही बड़ी हानि करवा सकता है, तो इन चीज़ों से आप बच के चलें। चैनल अगर आपको पसंद आ रहा है तो प्लीज़ चैनल को शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए अगर पसंद आ रहा है तो, नहीं तो आप डिसलाइक भी कर सकते हैं। आप क्या उपाय करें कि दिन आपका बढ़िया बीत जाए, दिन आपका बढ़िया बीते, इसका सबसे बढ़िया उपाय यही है कि भगवान सूर्य से सूर्य से आप जुड़े रहिए, सूर्य आराधना अवश्य कीजिए और हनुमान चालीसा के तीन पाठ कीजिए। आपका मंगल के नक्षत्र में चलते हुए चंद्रमा काफ़ी कुछ फेवरेबल हो जाएंगे। जो लोग कंपटीशन के विद्यार्थी हैं उनके लिए आज का दिन अच्छा है, वो अपने कंपटीशन के अंदर अच्छा परफॉर्म करेंगे। तो ये था सिंह राशि वालों का दैनिक राशिफल। अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल के अंदर जय श्री राम, जय हनुमान अवश्य ही लिखिए और अन्य किसी विषय की आपको जानकारी चाहिए तो अवश्य ही मेंशन कीजिए कमेंट के अंदर। कैसा लगा आपको वीडियो अवश्य बताइए। आपके जीवन में आयु, आरोग्य, ऐश्वर्य की वृद्धि होती रहे, इसी शुभकामना के साथ नमस्कार।